हे गाइस, आज हम बात करेंगे immaculate movie के बारे में, जो कि अमेरिकन साइकोलॉजिकल फ़िल्म है और इस फ़िल्म को 5.8 IMDb मिली है और rotten tomatoes पे it's 71% fresh with audience score of 60%। अब वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप लोग को मूवीज और शॉर्ट मूवीज का एक्सप्लेनेशन देखना पसंद है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अब कहानी की शुरुआत में हम सिस्टर मैरी को देख पाते हैं, जो कि लेट नाइट प्रेयर कर रही थी और अपने प्रेयर के बाद वो मदर सुपीरियर की रूम में जाती है, जहाँ से वो चुपके से एक चाबी का गुच्छा चुरा लेती है। और इट वॉज़ क्लियर कि सिस्टर मैरी जिस भी कैथोलिक कॉन्वेंट में थी वो वहाँ से भागना चाहती थी। वो तुरंत चाबी से गेट खोलने लगती है और तभी अचानक से हम कुछ हुडेड लोगों को सिस्टर मैरी के पीछे देख पाते हैं। सिस्टर मैरी जल्दी से गेट खोलने लगती है और थोड़ा गेट खुलते ही वो बाहर भाग जाती है कि तभी एक हुडेड फिगर उनका पैर पकड़ लेता है और उसे तोड़ देता है, जिसकी वजह से सिस्टर मैरी बेहोश हो जाती है। और जब उन्हें होश आता है तब वो खुद को एक कॉफिन में बरीड पाती है, जहाँ पर उनकी मदद करने कोई भी नहीं आ सकता, जिसका मतलब सिस्टर मैरी उसी कॉफिन में मारी जाती है। फिर यहाँ से सीन आता है एक यंग लड़की पे, जिसका नाम सिसिलिया था, जो कि यूएस से वन वे टिकट लेके इटली के कॉन्वेंट को ज्वाइन करने आई है। ये टिकट उसे कॉन्वेंट के फादर की तरफ़ से मिला है। हम समझ पाते हैं कि सिसिलिया को फादर तदेशी इनवाइट किए थे और सिसिलिया ये कॉन्वेंट ज्वाइन करने को बहुत एक्साइटेड थी, क्योंकि यूएस में जहाँ पे वो काम करती थी वो प्लेस बंद हो गया था। अब जब सिसिलिया कॉन्वेंट के मेन गेट को एंटर करती है तो हम समझ पाते हैं कि ये वही कॉन्वेंट है जो हमें स्टार्टिंग में दिखाया था। सिसिलिया की मुलाकात यहाँ पे मदर सुपीरियर से होती है, जो कि सिसिलिया को वेलकम करती है और सिसिलिया को उसका कमरा दिखाने का काम सिस्टर इजाबेल करती है। सिस्टर इजाबेल सिसिलिया से काफी रूड बिहेव कर रही थी। इनफैक्ट वो तो ये भी कहती है कि सिसिलिया के पास अभी भी टाइम है, मतलब आज शाम वाउस लेने से पहले वो यहाँ से जा सकती है, वाउस लेने के बाद वो वापस नहीं जा सकती। And we can see sister Cecilia काफी डेडिकेटेड थी, इवन आफ्टर नोइंग कि सिसिलिया का काम ऐसी ओल्डर सिस्टर का ध्यान रखना होगा जो कि जल्दी गुजरने वाली है, स्टिल वो यहाँ पे रहना चाहती है। फिर आगे कहानी में सिसिलिया की मुलाकात ग्विन से होती है और इन दोनों की वाइब काफी मैच करती है, तो ये दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अब शाम को सिसिलिया वाउस लेने चैपल में जाती है, जहाँ पे उसकी मुलाकात फादर तदेशी से होती है। फादर तदेशी काफी फ्रेंडली थे और इवन वो सिसिलिया को वाउस लेने में हेल्प करते हैं। अब डिनर के टाइम फादर तदेशी और सिसिलिया के बीच कुछ बातें होती है और हम इन दोनों के बारे में और जान पाते हैं। लाइक फादर का फर्स्ट करियर साइंस में स्पेसिफिकली बायोलॉजी में था, लेकिन विद टाइम वो खुद को इस कॉन्वेंट के लिए डिवोट किए। अब सिसिलिया बताती है कि जब वो 12 साल की थी तब वो एक फ्रोजन लेक में गिर गई थी और जब तक सिसिलिया को बाहर निकाला गया होता है तब तक उसकी हार्ट बीट बंद हो गई थी। इनफैक्ट डॉक्टर ने भी बोल दिया था कि सिसिलिया जिंदा नहीं है, लेकिन सात मिनट बाद सिसिलिया अचानक से जिंदा हो गई थी।
तब से ही सिसिलिया को ऐसा लगने लगा था कि गॉड ने उसकी जान किसी पर्पस के लिए बचाई है और उसी पर्पस को पूरा करने वो इस कॉन्वेंट को ज्वाइन की है। वो फाइनली अपने वाउस लेके नन बन चुकी है। वेल आगे की सीन में हम सिसिलिया को चैपल में देखते हैं, जहाँ वो एक होडेड फिगर को ज़मीन पे लेटा हुआ देखती है। वो होडेड फिगर ने रेड स्किन मास्क जैसा कुछ तो पहना था और तभी वहाँ पे मदर सुपीरियर भी आ जाती है। मदर सुपीरियर सिसिलिया के हाथ में एक होली नेल रिलिक देती है एंड ये वही शार्प ऑब्जेक्ट है जिसे जीसस को इम्पेल किया था ऑन the cross. इस नेल रिलिक को हाथ में लेते ही सिसिलिया बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आते हैं तो वो एक कॉन्फेशन बॉक्स में होती है। यहाँ पे सिसिलिया को लगता है कि मानो कुछ हाथ है जो उसे पकड़ लिए हैं और वो एक रेड रूम में है जहाँ वो होडेड फिगर सिसिलिया को स्टैब करते हैं। बट then somehow Cecilia नींद से उठ जाती है। अब ये सब शायद से एक नाइटमेयर था या मे बी नहीं। फिर हम सिसिलिया को कॉन्वेंट के तौर तरीके सीखते हुए देखते हैं और एक रात जब सिसिलिया सो रही होती है तब एक बूढ़ी नन उसके बाल काट देती है, जिससे उसकी नींद खुल जाती है और सिसिलिया वापस उस बूढ़ी नन को उनके बेड पे लेके जाती है। देखा जाए तो सिसिलिया का काम इन बूढ़ी नन का ख्याल रखना ही था। अब यहाँ सिसिलिया नोटिस करती है कि बूढ़ी नन की दोनों पैरों पे क्रॉस का निशान बना हुआ था। अगले दिन सिसिलिया नहाते वक्त गोविंद से बात कर रही थी, तब अचानक से सिसिलिया को वॉमिट होता है। सिसिलिया अपना चेकअप वही की इन होम डॉक्टर से कराती है, जिसकी कुछ ही देर बाद सिसिलिया को मदर सुपीरियर एक कमरे में बुलाती है। अब सिसिलिया जिस कमरे में जाती है वहाँ फादर तदेशी, मदर सुपीरियर और भी कॉन्वेंट के कुछ लोग मौजूद होते हैं जो कि बहुत सीरियस लग रहे थे। दरअसल बात ये थी कि सिसिलिया वाज प्रेग्नेंट, लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं था। यहाँ पर सभी लोग सिसिलिया की प्रेगनेंसी को मिरेकल मानने लगते हैं और पूरे कॉन्वेंट में सिसिलिया को स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रही होती है, क्योंकि सब ये समझ रहे थे कि सिसिलिया के पेट में जो बच्चा है वो एक ब्लेसिंग है। सब लोग बहुत खुश थे, लेकिन सिसिलिया को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मिरेकल हुआ कैसे और हुआ तो उसके साथ ही क्यों हुआ, किसी और के साथ क्यों नहीं। अब कॉन्वेंट पे एक नन थी जो कि सिसिलिया की पॉपुलैरिटी से खुश नहीं थी, वो काइंड ऑफ जेलस थी ये सब चीजों से, और वो और कोई नहीं बल्कि सिस्टर इजाबेल होती है। वो एक बार सिसिलिया को डुबा के मारने की कोशिश करती है, ये बोलते हुए कि ये सब मेरे साथ होना चाहिए था। इजाबेल सिसिलिया को ऑलमोस्ट मार भी देती, लेकिन एंड मोमेंट पे वहाँ पे दूसरी नन्स आ जाती है जो कि सिसिलिया को बचा लेती है। और ये सब होने के बाद भी जो सिसिलिया के पेट में बच्चा था वो ठीक था और सिसिलिया एक रियल हॉस्पिटल जाने का डिमांड करती है, लेकिन फादर तदेशी का कहना था कि सिसिलिया यहाँ पे ज्यादा सेफ है। इसके बाद हम देख पाते हैं कि इजाबेल इस कॉन्वेंट की छत से कूद के सुसाइड कर लेती है और सब लोग ऐसा बोल रहे थे कि वो मेंटली अनस्टेबल थी। इतना सुन के आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस कॉन्वेंट में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। सिसिलिया को भी इस बारे में शक होने लगा था कि इस कॉन्वेंट में कुछ तो गलत है।
इवन सिसिलिया के पहले क्वीन को शक होने लग गया था, इतना कि क्वीन सबके सामने चिल्लाने लगती है कि यहाँ के सुपीरियर चीजों को दबा रहे हैं, यहाँ पे कुछ ना कुछ तो गलत जरूर हो रहा है। उसकी इस बातों को सुन के फादर तदेशी और डिकेंजो उसे पकड़कर कहीं तो लेके जाते हैं। अब उस रात सिसिलिया के कमरे में मदर मैरी वाली पेंटिंग गिर जाती है और उस पेंटिंग के पीछे सिसिलिया को कुछ लिखा हुआ दिखता है। वहाँ पे बाइबल का एक पर्टिकुलर सेंटेंस मेंशन था और जब सिसिलिया वो सेक्शन बाइबल में चेक करती है तो वहाँ पे क्लियरली मेंशन था कि कभी-कभी शैतान खुद को एंजल बताते हैं। इससे हम एक हिंट की तरह ले सकते हैं। अब इसे पढ़ने के बाद सिसिलिया कॉन्वेंट के अंदर छानबीन करना शुरू करती है और उसे एक ड्रॉ में अपनी फाइल मिलती है जिसमें उसके पास वाले एक्सीडेंट की घटना की रिकॉर्ड थी, जिसमें के फादर और चर्च के सुपीरियर को सिसिलिया के पास के बारे में पहले से ही पता था। नाउ सिसिलिया को कुछ आवाज सुनाई देती है जिसका पीछा करते हुए सिसिलिया एक कमरे तक पहुंचती है और इस कमरे के अंदर ग्वीन को लॉक किया होता है। यहाँ कुछ होडेड लोग ग्वीन का जीभ काट देते हैं। ये सब देख के सिसिलिया शॉक होती है और तभी वहाँ वही ओल्ड नन आती है जिसने सिसिलिया का बाल काटा था। ये ओल्ड नन सिसिलिया के बाल से बना हुआ क्रॉस उसे देती है और सिसिलिया डरते हुए उनसे कहती है कि हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए, जिसे सुनकर वो ओल्ड नन सीरियस हो जाती है और सिसिलिया से कहती है कि तुम यहाँ से कभी नहीं निकल पाओगी। अब नेक्स्ट डे हम देख पाते हैं कि सिसिलिया बहुत ब्लीड कर रही थी, ऐसे उसको मिसकरेज हो गया हो। ऐसे में फादर तदेशी और डीकेंजो सिसिलिया को कार में हॉस्पिटल ले जाते हैं। इनके निकल जाने के बाद एक नन नोटिस करती है कि सिसिलिया के बेड के नीचे एक चिकन का पंख होता है, विच मेंट कि सिसिलिया ब्लीडिंग का नाटक कर रही थी यहाँ से भागने के लिए, और असल में उसने एक चिकन को मार के उसका ब्लड अपने चारों ओर लगा लिया था ताकि ऐसा लगे कि उसका मिसकरेज हो गया है। अब ये नन तुरंत कॉल करती है फादर तदेशी को और सब कुछ बता देती है और फादर तदेशी रास्ते में कार रोकते हैं। फादर तदेशी के एक्सप्रेशन को देख के सिसिलिया समझ गई थी कि उनको पता चल गया है और ऐसे में सिसिलिया कार से भागने की कोशिश करती है, लेकिन फादर तदेशी और डीकेंजो उसे वापस पकड़कर कॉन्वेंट में लाते हैं। यहाँ पे सिसिलिया को एक चेयर से बांध दिया था और इस पॉइंट पर फादर तदेशी सब कुछ रिवील करते हैं कि कॉन्वेंट में आखिर चल क्या रहा है। दरअसल फादर तदेशी इस कॉन्वेंट में आने से पहले एक जेनेटिक एक्सपर्ट थे और जीसस के नेल वाले पे उन्हें जीसस का ब्लड सैंपल मिलता है और बोन्स वगैरह मिलते हैं। इन सिंपल उन्हें जेनेटिक कोड मिल गया था जिसे यूज करके वो हमारी दुनिया में एक नया मसीहा लाना चाहते थे और ऑफ कोर्स इस तरह के एक्सपेरिमेंट करने की इजाजत उन्हें और कहीं नहीं मिल सकती थी, इसलिए वो इस कॉन्वेंट को ज्वाइन किए थे। वो 20 साल से सिस्टर्स को इस जेनेटिक कोड की मदद से प्रेग्नेंट कर देते, इस उम्मीद में कि जन्म लेने वाला बच्चा एक मसीहा होगा। अब तक उन्होंने बहुत से सिस्टर्स के साथ ऐसा किया था, लेकिन हर टाइम फीटस या तो डिफॉर्म निकलता या फिर सरवाइव नहीं कर पाता। लेकिन फाइनली इस बार जो सिसिलिया के पेट में बच्चा है वो हेल्दी है। जब सिसिलिया बेहोश हुई थी तब एक्चुअली वो हुडेड लोगों ने इन जेनेटिक कोड से प्रेग्नेंट किया था अब ये सब बताने के बाद फादर सिसिलिया के पैर में जलते हुए क्रॉस साइन लगा देते हैं और यहाँ पे बहुत से नन्स के साथ ऐसे ही किया गया था। तभी तो सिसिलिया ने उस ओल्ड नन के पैरों पे भी ये साइन दिखा था। इसके बाद हम सिसिलिया को डॉक्टर की इन हाउस क्लिनिक में देखते हैं, जहाँ पे मदर सुपीरियर भी थी। डॉक्टर के जाने के बाद सिसिलिया क्रॉस से मदर सुपीरियर पे अटैक करती है और वहाँ से भागने की कोशिश करती है, but her water breaks. Still Cecilia अपने रोजरी से कार्डिनल को चोक करती है और उसे मार देती है। फिर फादर तदेशी की लैब में जाकर वहाँ आग लगा देने का सोचती है कि तभी फादर तदेशी वहाँ पे आ जाते हैं और सिसिलिया को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं। इनफैक्ट वो सिसिलिया पे हमला भी करते हैं, लेकिन समहाउ इस मारपीट के बीच में सिसिलिया फादर तदेशी को लैब पे बंद कर देती है और वहाँ आग लगा देती है। अब सिसिलिया इस कॉन्वेंट की कैटाकोम में जाती है, जहाँ नन्स का आना अलाउड नहीं था। कैटाकोम में सिसिलिया को ग्वीन की डेड बॉडी दिखती है, विच मीन्स कि यहाँ पे मारे हुए नन्स को छुपाया या दफनाया जाता है, इसलिए नन्स को यहाँ पे आना अलाउड नहीं था। इन नन्स को अक्सर यहाँ सुपीरियर ही मारते थे। ऐसे ही इजाबेल या ग्वीन के साथ हुआ होगा। सिसिली यहाँ से निकलने की कोशिश करती है कि तभी अचानक से वहाँ पे फादर तदेशी आ जाते हैं, जो कि पूरी तरीके से जल गए थे, लेकिन समहाउ लैब से निकल गए थे। यहाँ फिर से इनकी हाथापाई होती है और फादर तदेशी सिसिलिया के पेट को काट कर बच्चा निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन सिसिलिया उस नेल रलिक से फादर पे हमला कर देती है। अब आप पूछोगे कि सिसिलिया के पास वो नेल रलिक आया कहाँ से? वेल सिसिलिया ये सब के बीच में चैपल से वो नेल रलिक उठा ली थी। वेल अब फाइनली सिसिलिया वो कैटाकॉम और इस कॉन्वेंट से बाहर निकलती है, बट सैडली सिसिलिया को अपनी डिलीवरी खुद ही करनी पड़ती है। अब हमें ये तो नहीं दिखाया जाता कि सिसिलिया का बच्चा कैसा दिखता है, लेकिन हम उसकी आवाज सुन पाते हैं जो कि बिल्कुल भी इंसान जैसी नहीं थी। ये आवाज कोई जानवर जैसी थी और इस बच्चे को देख के सिसिलिया भी शौक थी। और सिसिलिया के पास में ही बहुत बड़ा सा पत्थर पड़ा हुआ था, वो उस पत्थर को उठाकर उस बच्चे पर फेंक देती है और इस पॉइंट पर ही immaculate फिल्म एंड होती है। तो दोस्तों ये थी immaculate फिल्म की कहानी। और हाँ, इसकी एंडिंग की बात करें तो शायद वो बच्चा शैतान का था, क्योंकि फिल्म में हमें एक हिंट दिया था। वो बाइबल के सीन में हमें क्लियरली बताया गया था कि कभी-कभी शैतान अपने आप को एंजल बताता है।
वेल, आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।